पगत बेनी जी ब्रह्मन जाद दे सन करविच गरिबी बहुत सी गरिबी तो तंग होके उदास चित फिर्या कर दे सन एक दिन एक महापूर्ष मिल गए उस अगे दिल दी बात ते कारदी हालत खोल की दसी उस महापूर्ष ने पगत बेनी जी नू नेक सला दिती की पगवान दी पगती करया करो पगती नाल सब कुछ प्राप्त हो जानता है उस दे आखे लग के पगत पेनी जी रोज करो निकल जान दे स्वेरे जान दे ते शाम नू आउन दे सारा दिन जंगल विच बैठ के एक मन होके पगवान दी पगती कर दे रहन दे कर आये नू उस दी इस्तरी जद पुछ दी जी कित्थे गए सी ता उसनू उत्तर दे छड़ दे राजे दे दर बार कथा करन वास्ते गया सी राजा बहुत चंगा है कथा समाप्त होन ते ओहो जरूर बहुत सारा तान देवेगा पर कर वास्ते चिज्जां दी रोज लोड सी कता समाप्ती नू कोण उडिके एक दिन उस दी इस्तरी पगत पैनी नू बोली सुनो जी आज कुझ ना कुझ जरूर ले आउना नहीं दे कर आउन दी कोई लोड नहीं मैं भी मर जामांगी ते बच्यानों भी नदी विच्च गर्म हुन्दी गई पगत पैनी जी ठंडे हुन्दे गई आखर करू निकल गए ते जंगल विच जाके अग्गे नालो बोती अराधना करन लगगे उस दी पगती उत्ते प्रभू बहुत खोश हो गया उस दी ग्रिब्बी नू दूर करन वास्ते इक राजे दा रूप ता जी नू बड़े सितकारन आला ख्या देवी जी आब दे पती बेनी जी रोज राज दरबार कथा करन जान दीनी ओहो अजे कथा कर रे नी राजे वलू एहे चिज्जा कर दे गुजारे वास्ते दित्यां जान दिया हन नाल ही सोनना ते तान दित्ता बेनी जी दी इस्तरी ख खुश हो गई चिज्जनल कर पर गया पगवान करू तुर के बेनी जी कोल पुँचे उसनू पर्थक दर्शन देके आख्या पेनी जा तेरिया सारिया आशा पूरिया कर दित्या हन तु कर जा हुण जंगल विच बैठन दी लोड नहीं कर बैठ के ही मेरी पगती करया कर संत के राग रंग हो रे सान। खुश्या मनाय जारिया सान। आद शीरी गुरू गरंत से विच पगत बेनी जी दे तीन शब्द हन।